हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आम के अचार की रेसिपी। तो चलिए इसको कैसे बनाते हैं, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे कच्चे आम, इनको अच्छे से धो कर सुखा लेंगे। तो ये मैंने ये तीन के जी आम लिए, ये मैंने कट कर लिए हैं। अब इसमें हम नमक डालकर तीन से चार घंटे छोड़ देंगे और फिर इसको हम धूप में सुखा लेंगे। अब हम बना लेते हैं मसाला, सौंफ, राई, मेथी और जीरा डाल के हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। फ्लेम को हमें लो टू मीडियम रखना है और इसको खुशबू आने तक हम इसे सेंक लेंगे और फिर हम ठंडा होकर इसे ग्राइंड करेंगे। इसे हमें कोर्सली ग्राइंड करना है। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, हींग, कलौंजी, हल्दी पाउडर और नमक डालकर हम इसको मिक्स करके रख लेंगे। तो ये अचार का मसाला आप किसी भी अचार डाल सकते हैं। तो हमारा मसाला बनकर तैयार है। अब हम देख लेते हैं अपने आम आम देखिए, तीन से चार घंटे मैंने सुखा लिए। अब इसमें हम डालेंगे मसाले और इन मसालों को हम पहले सूखा ही इसमें मिक्स कर देंगे। फिर हम डालेंगे सरसों का तेल। मैंने कच्चा ही सरसों का तेल डाला है। मेरी सासू माँ अचार ऐसे ही बनाती, मैंने ये अचार बनाना उनसे ही सीखा है। अब इसमें मैंने डाल दिया है काला नमक। तो इसे हम सूखा सूखा ही बनाएँगे, ज़्यादा ऑयल नहीं डालेंगे। तो इस तरह से हम सारे मसाले मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। तो जिन्हें अचार बनाना मुश्किल लगता है, वो एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब हम इसमें डाल देंगे शुगर केन विनेगर। इससे अचार हमारा ख़राब नहीं होगा और आप इसे पूरे साल स्टोर कर सकते हैं। तो इस तरह से हम सारे मसाले को इसमें मिक्स कर देंगे और इसको हम धूप में पाँच से छः दिन के लिए ढककर धूप दिखा देंगे। देखते हैं तो पाँच से छः दिन बाद देखिए अचार हमारा इस तरह से बनकर तैयार है। तो फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अचार हमारा बनकर तैयार है, इसे हम कांच के जार में भरकर स्टोर कर सकते हैं।